Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने Smoothening, Rebonding या keratin करवाई है तो आपको अपने बालों पर कौन सा Color लगाना चाहिए, कौन सी मेहंदी का यूज़ करना चाहिए। अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है और आपने Smoothening करवाई है या करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप कौन सा Color use कीजिए और Smoothening, Rebonding या keratin के कितने दिनों बाद आप Color का यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ इस Color का रिव्यू भी शेयर करूंगी, साथ में डेमो भी शेयर करूंगी। होप गाइज आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ ये है दीवाल हर्बल मेहंदी। ईजिली आप लोकल मार्केट स्टोर से ये वाली मेहंदी बाय कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपने Smoothening करवाई है ना या Rebonding या keratin करवाई है और आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो आप इस मेहंदी का यूज़ कीजिए, इस Color का यूज़ कीजिए। इसमें कोई भी, इसका कोई भी नुकसान नहीं है, बिल्कुल हर्बल है, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं करेगी। तो मैंने भी Smoothening करवाई है और मुझे भी वाइट हेयर की प्रॉब्लम है और मुझे Smoothening करवाए हुए कम से कम सात से आठ महीने हो चुके हैं। मैं यही वाली मेहंदी का यूज़ करती हूँ। तो देखिए गाइज़ मैंने करवाई है Smoothening और Smoothening करवाए हुए मुझे छः से सात महीने हो चुके हैं। मुझे वाइट हेयर की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। जो मेरे फ्रंट के बाल हैं वो काफ़ी ज़्यादा वाइट हो जाते हैं, जिस वजह से मुझे Color का यूज़ करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि बाल कितने ज़्यादा बीच बीच में से वाइट हो चुके हैं। तो मैं मेहंदी पहले कोई और यूज़ करती थी जिससे कि मेरे बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान होना स्टार्ट हो गया। फिर मुझे किसी ने रेकमेंड किया कि आप दीवाल हर्बल मेहंदी use करके देखें, इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और Smoothening वाले बालों पर भी इसका कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो गाइज़ अगर आपने Smoothening करवाई है ना तो सबसे पहले तो मैं आपको यही कहूँगी कि आपको Smoothening नहीं करवानी चाहिए अगर आपके बाल वाइट हैं। अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो आप Smoothening, keratin या Rebonding मत करवाइए, क्योंकि बार बार Color लगाने की वजह से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, काफ़ी Smoothening वाली लुक तो बिल्कुल भी रह नहीं जाती है। मुझे भी वाइट हेयर की प्रॉब्लम है और मैंने Smoothening करवाई है तो मुझे पंद्रह दिनों में एक बार Color का यूज़ करना पड़ता है। मैं पूरे प्रोफेशनल प्रोडक्ट use करती हूँ, कंडीशनर, सीरम, हर चीज़ use करती हूँ, यहाँ तक कि मैं ऑयलिंग भी करती हूँ, बट मुझे मेहंदी लगानी पड़ती है, जिस वजह से मुझे ऐसा फील होता है कि बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, Smoothening वाली लुक तो बिल्कुल रह ही नहीं जाती है। तो अगर फिर भी आपने Smoothening करवा लिया तो आप ये वाला Color ज़रूर यूज़ कीजिए, आप कोई भी और मेहंदी यूज़ मत कीजिए, उसका बहुत ज़्यादा Color बालों पर आता है, बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान भी करते हैं। तो आप ये वाले Color का ज़रूर यूज़ करके देखिए। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर से और ऑनलाइन भी ये वाले Color को बाय कर सकते हैं। बिल्कुल हर्बल मेहंदी है। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे लगा कर रखना है। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से पार्टीशन कर कर के आपको अच्छी तरह से मेहंदी लगानी है जहाँ जहाँ पर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है। आपको इसे सिर्फ थर्टी मिनट्स के लिए आपको अपने बालों पर रखना है। उसके बाद आपको अपने बालों को धो लेना है, हेयर वॉश कर लेना है।
तो आप देख सकते हैं कि मैं कलर को किस तरह से लगा रही हूँ। इसी तरह से आपको ये वाले ब्रश का यूज़ करके अच्छी तरह से सारे बालों पर लगाना है। थर्टी मिनट्स के लिए इसे लगा रहने देना है तो काफ़ी टाइम तक आपका ये कलर रह जाएगा। कम से कम पंद्रह दिन तो आराम से निकल ही जाते हैं, महीना भी निकल जाता है। फ्रंट के बाल हैं तो बार बार फेस वॉश करने की वजह से फ्रंट के बाल फिर से वाइट हो जाते हैं। जो बैक के बाल हैं वो काफ़ी टाइम तक वैसे ही मतलब मेहंदी का कलर रहता है। जो मेरे फ्रंट के बाल हैं ना वो फेस वॉश करने की वजह से ना बार बार वाइट हो जाते हैं, तो मुझे फिफ्टीन डेज़ में एक बार कलर का यूज़ करना पड़ता है। Smoothening, Rebonding और keratin करवाने के बाद ना कलर की बड़ी ज़्यादा परेशानी हो जाती है, क्योंकि बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की स्मूथ होते हैं और कलर लगा लगा कर बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, रफ़ हो जाते हैं। तो ऐसे में ना आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। अब ये मत सोचिए कि आपने Smoothening, Rebonding या keratin करवाई है तो आप ऑयलिंग नहीं कर सकते। आप ज़रूर ऑयलिंग कीजिए, ऑयलिंग को कभी भी स्किप मत कीजिए। जहाँ जहाँ पर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है, फ्रंट पे, बैक पे, लेंथ पे, वहाँ वहाँ आप कलर का यूज़ कर सकते हैं। इस कलर को आपको बहुत ज़्यादा देर के लिए बालों पर नहीं रखना है, सिर्फ थर्टी मिनट्स के लिए ही रखना है। इस तरह से आप ब्रश की हेल्प से ये वाले कलर का यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। अगर आपने Smoothening, Rebonding, keratin करवाई है तो अपने बालों की प्रॉपर केयर कीजिए, प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ कीजिए, ऑयलिंग टाइम पर कीजिए। Smoothening करवाते टाइम हमारे बालों पर काफ़ी ज़्यादा केमिकल का यूज़ किया जाता है, जिस वजह से ना उस टाइम तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट लगते हैं, बट कुछ दिन बाद ही हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, हेयर फॉल होने लग जाता है। और अगर हम मेहंदी का यूज़ करना शुरू कर दें तो बाल और भी ज़्यादा वीक हो जाते हैं। एक महीने के लिए तो आपको अपने बालों पर कोई भी मेहंदी का यूज़ नहीं करना, कोई भी कलर का यूज़ नहीं करना। जब आप Smoothening करवाते हैं ना ही आपको अपने बालों पर ऑयलिंग करनी है और ना ही ब्रेड बनाकर रखनी है, ना ही रबड़ बैंड डालना है। बट एक महीने बाद आप अपने बालों की अच्छी वाली केयर करना स्टार्ट कर दें, ऑयलिंग भी करें और आप कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। अपने बालों की प्रॉपर केयर करेंगे तो आपकी Smoothening लंबे टाइम तक चल सकती है। तो देखिए गाइज, इस तरह से ना मैंने ब्रश की हेल्प से सारे बालों पर अच्छी तरह से कलर लगा दिया है। थर्टी मिनट्स के लिए मुझे इसे ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद आपको हेयर वॉश करना है। आप चाहे तो शैम्पू यूज़ मत कीजिए, सिर्फ पानी से अपने बालों को धो लीजिए। एक दो दिन बाद अगर आप शैम्पू करेंगे ना तो आपके बालों पर काफ़ी पक्का वाला कलर आएगा, आपका जो कलर है वो ज़्यादा टाइम तक निकल सकता है। लेंथ पर मैंने ज़्यादा कलर नहीं लगाया क्योंकि लेंथ पर मुझे वाइट हेयर की प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट फ्रंट हेयर पर है।
तो थर्टी मिनट्स के बाद अब मैंने हेयर वॉश कर लिया है। मैंने सिंपल पानी से ही हेयर वॉश किया है, मैंने कोई भी शैम्पू का यूज़ नहीं किया। जब मेरे बाल बिल्कुल ड्राई हो गए थे ना, फिर मैंने थोड़ी सी ऑयलिंग अपने बालों पर की है और दो दिन बाद मैंने शैम्पू का यूज़ किया है। ऐसा करने से ना जो कलर का जो हमने मेहंदी लगाई है ना, इसका कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा, पक्का वाला कलर आएगा। काफ़ी लंबे टाइम तक ये कलर चल सकता है। दो चार दिन बाद फिर से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बिल्कुल हर्बल है। तो Smoothening वाले बालों पर अगर आपको यूज़ करना है तो आप इस कलर को यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से सारे बालों पर पानी डालिए ताकि सारा कलर बालों में से निकल जाए। जैसे कि विंटर है तो मैं थोड़ा सा गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा गर्म पानी से भी हमें हेयर वॉश नहीं करना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से भी हमें हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। नॉर्मल पानी से आपको हेयर वॉश करना चाहिए, इससे आपको डैंड्रफ भी नहीं होगा। पानी उतनी देर तक डालते रहिए जब तक पूरा कलर बालों में से नहीं निकल जाए। आप चाहे तो शैम्पू कर भी सकते हैं, अगर आपको किसी पार्टी फ़ंक्शन में जाना है या फिर आपको कहीं पर भी जाना है, ज़रूरी जाना है तो आप शैम्पू भी कर सकते हैं। बट अगर आपको कोई भी बाहर जाने का काम नहीं है तो आप सिंपल पानी डाल लीजिए, ऑयलिंग इसके बाद कीजिए बालों को सूखने के बाद, तो आपका जो कलर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने अपने हेयर वॉश किया है। तो गाइज़ अब लास्ट में आप मेरे बाल देख सकते हैं कि बालों पर बिल्कुल नेचुरल कलर आया है, कोई भी आर्टिफिशियल कलर नहीं है इस कलर का। तो अगर आपने Smoothening, Rebonding या keratin करवाई है तो आप इस कलर का यूज़ कर सकते हैं। दीवाल हर्बल मेहंदी आप इसका यूज़ कर सकते हैं ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाय करके। मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आपके साथ इसकी एक वीडियो शेयर करूँ। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.